तो आज हम लोग बात करने वाले हैं NCERT geography class 7 से chapter, chapter 3 our changing earth. ये इस चैप्टर का थर्ड पार्ट है। तो अगर आपने इसके पहले के टू पार्ट्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसे देखिए, क्योंकि इसमें जो भी टॉपिक्स जो बचे हुए हैं वो मैं इसको कवर करूँगा।
पीछे देखो, पीछे, पीछे तो देखो।
ठीक है, चलिए इस वीडियो में क्या-क्या हम लोग सीखने वाले हैं, आइए देखते हैं। फर्स्ट है work of sea wave, next है वर्क ऑफ विंड। ठीक है,
रुको जरा, सबर करो।
Hello friends, welcome to Chandravanshi academy. तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं।
Cuerpo, sara mo na yan!
Work of sea waves. Work of sea waves का मतलब क्या है कि कैसे वर्क मतलब सी जो है काम करता है लैंडफॉर्म को चेंज करने में। तो देखिए इसमें जो है जो इरोजन और डिपोजिशन है, इसी से जो है सी वेव्स जो है क्या करते हैं, कोस्टल लैंडफॉर्म्स को बनाते हैं। और कोस्टल लैंडफॉर्म्स जो है वो क्या होते हैं, मोस्टली क्या करते हैं, सी वेव्स जो है उसको स्ट्राइक करते हैं और उसमें क्या करते हैं, डेवलप करते हैं क्रैक, जो धीरे धीरे क्या हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं। और ये जब बड़े हो जाते हैं तो एक हॉलो केव बनाते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, सी केव्स बोलते हैं। ठीक है, hollow caves form on the rocks called sea caves. उसके बाद ये और ज़्यादा जो है सी वेव्स और इसको बड़ा करते जाता है और ये कैविटी बन जाता है। और ये कैविटी क्या कहलाता है, सी आर्च। ठीक है, ये क्या कहलाता है, सी आर्चेस बन जाते हैं। आइए इस फिगर में हम लोग देखते हैं। देखिए ये सी है और इसके जो वेव्स हैं इससे क्या क्रिएट हो गया है, सी केव। और ये जो और ज़्यादा इससे जो है सी वेव्स जो है इसने इसको और बड़ा कर दिया है और ये क्या बन गया, सी आर्क। ठीक है, और ये इसको क्या कह लेते हैं, ये इस पार्ट को हम क्या कहते हैं, हेडलैंड। देखिए और इसके आगे, इसके आगे क्या होता है कि ये इसका रूफ जो है, जो ये हेडलैंड है, ठीक है, ये जो पार्ट है हेडलैंड, ये भी टूट जाता है। ठीक है, इतनी जो है सी वेव्स इतना तेज आता है, देखा ही आपने, तो उससे जो है ये हेडलैंड भी टूट जाता है, जिससे एक वॉल जो है बच जाती है, जो इसको हम क्या बोलते हैं, जो ये वॉल खड़ी हो जाती है तो इसको हम क्या बोलेंगे, सी स्टाक। फिगर आप, फिगर में आप देख सकते हैं वॉल आर कॉल्ड स्टाक। ठीक है, Steep rocky coastal rising almost vertically above the water called cliff, ठीक है। मतलब एक स्टिफ रॉक, मतलब एक जो रॉक जो कोस्ट के पास वर्टिकली डायरेक्शन में अगर खड़ी है तो उसे हम क्या बोलेंगे, क्लिफ, ठीक है। और जो सी वेव्स होते हैं ये डिपॉजिट करते हैं sediments along the shore forming beaches, ठीक है। जो सी वेव्स होते हैं वो क्या करते हैं, सेडिमेंट्स को सारे को क्या करते हैं, सी शोर जो होता है शोर पे लाके फॉर्म कर देते हैं और उससे क्या बनते हैं, बीचेस, ठीक है। आपने बीचेस नाम सुना ही है, गोवा का बीच है, है ना। चलिए बात करते हैं work of wind. Work of wind क्या है, विंड कैसे वर्क करता है, ठीक है, इरोजन में और लैंडफॉर्म को चेंज करने में। तो देखिए जो एक्टिव एजेंट्स होते हैं विंड के वो कौन है, ठीक है, इरोजन और डिपोजिशन के वो कौन है, विंड, ठीक है। डेजर्ट में सबसे ज़्यादा जो इरोजन और डिपोजिशन वो किससे होता है, विंड से ही होता है, ठीक है। तो रॉक्स जो है वो शेप करते हैं मशरूम फॉर्म, ठीक है, कॉमनली कॉल्ड मशरूम रॉक्स, ठीक है। रॉक्स जो है वो क्या फॉर्म कर लेते हैं, जो मशरूम के शेप के होते हैं इसे हम क्या बोलते हैं, मशरूम रॉक्स बोलते हैं। और विंड क्या करती है कि उसके लोअर सेक्शन को इरोड करती है, ऊपर के सेक्शन को इरोड ना करके वो लोअर सेक्शन को इरोड करती है, जिससे क्या होता है, जिससे जो हैरोवर बेस होता है, हैरोवर बेस क्या है, मतलब नीचे का जो पार्ट है वो एकदम पतला होता है और ऊपर का जो पार्ट है टॉप उसका क्या होता है, चौड़ा होता है, ठीक है, कुछ मशरूम के शेप का बन जाता है, इसी वजह से ऐसा होता है। देखिए आप फिगर में देख सकते हैं, देखिए ये जो पार्ट है तो विंड क्या करती है कि नीचे वाले पार्ट को जो है ये और जो है हरोवर बना देती है, ठीक है, और ये जो है देखिए पार्ट जो है ये और चौड़ा हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद विंड क्या करती है, विंड जो है वो ब्लो करती है और लिफ्ट करती है, लिफ्ट करती है क्या, लिफ्ट करती है सैंड को, ठीक है, और सैंड को जो है ट्रांसपोर्ट करती है एक दूसरे, एक दूसरे की जगह पे, ठीक है, यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र करती है, जिससे क्या बनता है, सैंड ड्यून्स, ठीक है। When wind stop, sand falls and get deposited on a low hills structure called sand dunes, ठीक है। मतलब जब जो है हवा बहनी बंद हो जाती है तो क्या होता है कि वो जो हवा वो सैंड को लेके चल रही होती है वो अचानक से गिर जाती है और लो हिल्स पे वो जो है जाके जमी हो, जमा हो जाती है, तो जमा हो जाने के बाद क्या बनाती है, सैंड ड्यून्स बनाती है, ठीक है।
Sand dunes deposit in a large area called loess. ठीक है, अब सैंड ड्यून्स जब अगर बहुत ज़्यादा एरिया में जमा होता है तो उसे क्या बोलते हैं? लोजेस। ठीक है, Large deposits of loess in China. बहुत सारे जो लॉजेस हैं उनका डिपॉजिट कहाँ पे है? चाइना में। तो देखिए इस तरह से कुछ लॉजेस आपको दिख सकते हैं और ये देखिए सैंड ड्यून्स है ना, ये दोनों फिगर जो है ये जो है ये लॉजेस हैं। देखिए यहाँ पे बहुत सारा जो है सैंड ड्यून्स जमा है लार्ज एरिया में, और ये भी देखिए ये भी एक सैंड ड्यून है। ठीक है, तो इस तरह से जो है सारे जो है लैंड फॉर्म्स चेंज होते हैं और सारे जो हैं जितने भी लैंड फॉर्म्स जो चेंज होते हैं वो इंटरनल और एक्सटर्नल जो है मूवमेंट के हेल्प से जो है होते हैं अर्थ में। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने बहुत कुछ सीखा और जो है बाकी सारी चीज़ें जो हैं मैंने आपको पिछले वीडियो में बताई हैं। तो अगर आपको ये, ये वीडियो पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Till then take care, good bye.
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।